क्यासे है दोस्तो जब भी अमीर बनने की बात होती है तो लोग अक्सर कहते हैं कि ये काम बहुत मुश्किल है लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि इससे आसान काम कोई है ही नहीं अगर आप कहते हैं कि जल्दी या बहुत जल्दी अमीर बनना है तो वो निश्चित तरीके से मुश्किल काम है और ये मुश्किल काम इसलिए है जल्दी या फिर बहुत जल्दी अमीर बनने के लिए कोई फॉर्मिला ही नहीं है लेकिन निश्चित तरीके से अमीर बनने के ल लोग और इसको टाइम दो इतना ही करने से आप निश्चीत रूप से अमीर बन जाओगे लेकिन समस्या ये है कि दुनिया के जैदातल लोग इस छोटे से मैट्स को समझ तो सकते हैं लेकिन वो लोग समझना नहीं चाते मेरे वीडियो में मुझे कॉमेंट आते हैं कि 15-20 साल म अमीर बन कर क्या करेंगे तो देखो अगर आप 25 साल की एज में काम करना सुरू करते हो आप 45 में पक्के अमीर बन जाते हो तो भी आपके पास कम से कम 20 साल जरूर होंगे उस पैसो को पूरी तरह से एंजॉय करने के लिए और अगर आप ये कहने वाले है कि कहां लोग अब 65 जीते हैं पहले के लोग जिया करते थे तो आपको अपने फैक्ट सही करने चाहिए आप लोग बताओ आप में से कितने लोगों ने अपने परदादा या परदादी को देखा हुआ है जबकि पहले तो साधी और बच्चे भी बहुत जल्दी हो जाते थे ये नंबर बहुत कम होगा कि इंडिया में 1970 के पहले तक एवरेज लाइफ एक्सपेक्टनसी 50 साल से कम थी जो की 2020 आते आते 70 साल हो चुकी है आने वाले सालों में लाइफ एक्सपेक्टनसी मतलब लोगों की एवरेज एज 90 साल के आसपास हो सकती है ऐसा इसलिए क्योंकि medical facility बहतर हो रही है लोगों की लाइफ पहले के मुकाबले ज्यादा अच्छी हो रही है लोगों के पास पहले के मुकाबले ज्यादा खाना है पहले लोगों को पेट भर के खाना भी नहीं मिल पाता था और सबसे बड़ी बात ज्यादा पोशन है ज्यादा ओप्सन है जो आने वाले टाइम में और ज्यादा बहतर होते रहेंगे मतलब लोगों की लाइफ ज्यादा लंबी होती रहेगी मतलब अगर आप 45 के बाद भी अमिर बनते हैं तो आपका कुछ नुकसान नहीं है आप बहुत अच्छी लाइफ जी सकेंगे और आप अपनी लाइफ में फंड भी करपाएंगे क्यूकि आपके पास पैसा होगा तो आप अपनी सेहत भी अच्छी रख पाएंगे अच्छी सीहत मतलब अच्छी लाइफ लेकिन लोगों के लिए अच्छी लाइफ का मतलब वो लाइफ है जो जवानी में मिलती है यकीन माणिये दोस्तों अगर पैतल इसके बाद भी आपके पास पैसे होगे तो आप अच्छी लाइफ जी सकते हैं आपको एक और fact बताता हूँ जो investing के लिए आपकी सोच को बदल देगा आपके हिसाब से ज्यादा तो लोग सरकारी नौकरी क्यों चाहते हैं क्यूंकि इसके दो फायदे होते हैं फर्स्ट तो ये है कि आपको पूरी life के लिए पक्की नौकरी मिल जाएगी और दूसरा जो actual reason ह होता है कि आपको retard होने के बाद जब तक आप जीते हो तब तक pension मिलेगी ये second वाली बात सरकारी खजाने पर बहुत भारी पड़ रही है क्यूंकि लोग अब ज्यादा जी रहे हैं जिससे वो लोग बीना काम करे pension ले रहे हैं और इसलिए कई राज्य सरकारों ने नौकरी से pension scheme बंद कर रहे हैं एक और fact बता देता हूं कि दुनिया में जितने भी अमीर लोग है जो 1 million या ज्यादा की net worth है उनकी average age करीब 61 साल है और जब average की बात करते हैं तो कई ऐसे लोग भी होंगे जिनकी age 70 या 80 साल भी हो सकती है तो अगर आप top लोगों को हटा दे तो इंडिया इंडिया में सिर्फ 7,60,000 लोग है जिनकी net worth 1 million dollar या उससे ज्यादा है और इसमें 48,000 तो मुंबई में ही है हम इस नंबर को गलत मानते हुए उसे 10 गुना भी बढ़ा दे तो भी हमारे देश में total एक प्रतिसत लोग भी ऐसे नहीं है जिनकी net worth 1 million dollar से ज्यादा हो मतलब आप आप सिर्फ ये simple formula मान कर खुद को top 1% में लेकर आ सकते हैं और वो formula मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ income को ज्यादा करो, expenses कम करो, saving को invest करो और इसको time दो और अब आप Elon Musk की बात करने वाले है या फिर Jeff Bezos की, मुके संबानी की, Jack Ma की, Bill Gates की, अदानी की, वीराट कॉली की और ऐसे ही top 50 या 100 लोगों में से किसी का एक का नाम लेने वाले है तो ध्यान रखेगा कि उन्होंने दुनिया को बहुत ज्यादा value दी है, अगर आप दुनिया को value देंगे तो आप अमीर बन जाओगे, उन्होंने अपना time भी बहुत ज्यादा invest किया हुआ है, बहुत महिनत की हुई है, और उसके बाद वो एक level के बाद अमीर बने है, अगर एक जरूरी बात ये भी है, मैं कह रहा हूँ कि आप 20 साल investing करके अमीर बन सकते हैं, और ये जो बात कर रहा हूँ वो अधिक्त टाइम फ्रेम की बात कर रहा हूँ, अगर आप सही तरह से working करते हैं, तो ये टाइम फ्रेम जरूर 5 साल का हो सकता है, और ऐसा भी नहीं है कि 20 साल, 11 महिने और 29 दिन तक गरीब बने रहेंगे, और अचानक एक दिन अमीर बन जाएंगे, आप investing करेंगे तो हर रोज अमीर बनोगे, मतलब ये है कि आप अपनी life को enjoy करना बंद नहीं करोगे, आप अपने present और future दोनों का ही ध्यान रखते हुए, खुद को अमीर बनाने क कि direction में काम करते रहेंगे, वैसे कई लोगों को जानता हूँ, जिनोंने पहले job करी है, बाद में कोई business किया है, अपनी हर income को invest करा है, अपनी saving को invest करा है, और सिर्फ 5 साल में ही अपने पैसे को grow करने में सफल हो गए, मतलब ये भी है कि invest करके 20 साल में अमीर बनना ज्यादा time में तो आप 5 साल में भी अमीर बन सकते ये मुंकिन है, लेकिन सर्थ ये है कि आपको महनत करनी पड़ेगी, तो आसा करता हूँ कि आप समझ गये होंगे कि अमीर बनने के लिए इसी formula को follow करना होगा, long term investing करने से आप पक्की तरह से अमीर बन सकते हैं, तो दोस्तों अगर वी श कर दो से लग़े, बाभ़े